मोल को और अच्छे से समझने के लिए हम एक साधारण सा उदाहरण लेते हैं कि जब हम दुकान में जाते हैं और कुछ खरीदना चाहते हैं तो हर एक वस्तु को खरीदने के लिए एक इकाई का प्रयोग करते हैं। जैसे यदि हमें तेल खरीदना है तो हम लीटर, मिलीलीटर की बात करते हैं। यदि हमें फल खरीदना है, जैसे केला है या मान लीजिए संतरा खरीदना है, तो हम एक दर्जन या दो दर्जन इस तरह के यूनिट का प्रयोग करते हैं। यदि हम सैकड़े की बात करते हैं तो एक सैकड़ा बराबर सौ। जैसे ही हम एक सैकड़ा कहते हैं तो तुरंत हमारे मन में आता है कि एक सैकड़ा बराबर सौ। जब हम एक हज़ार की बात करते हैं तो एक हज़ार बराबर यहाँ पर वन के बाद हम तीन शून्य लगाते हैं, यानी एक हज़ार हो गया। जब हम सैकड़ा की बात करते हैं तो सौ लिखते हैं। एक लीटर की बात करते हैं तो एक लीटर बराबर एक हज़ार मिलीलीटर। ऐसे ही जब हम एक मोल की बात करेंगे तो छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस होता है। तो यहाँ पर हमने देखा कि जब हम किसी भी वस्तु को खरीदने जाते हैं तो हर वस्तु के लिए एक निश्चित इकाई होती है, उसी इकाई के अनुरूप हम उस वस्तु की मांग करते हैं और उसी के आधार पर हम उस वस्तु को खरीद कर लाते हैं। जिसकी आवश्यकता जैसी होती है, जिस वस्तु को जिस यूनिट में हम ले सकते हैं, जिस यूनिट में नाप सकते हैं, उसी आधार पर हम उसे नाम देते हैं। तो इसी अवधारणा के आधार पर ही हम मोल को भी समझेंगे कि जब मोल शब्द को विल्हेल्म ओस्टवाल्ड ने मोल शब्द दिया तो उनका अर्थ क्या था। मोल शब्द जो है वो लैटिन शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है, तो इसका अर्थ होता है ढेर, यानी हीप और पाइल, जैसा कि हमने देखा। तो यहाँ पर जब हम मोल शब्द की बात करते हैं तो ये किसी भी पदार्थ में जो अणु, परमाणु, आयन की जो संख्या है उसको नापने के लिए मान सकते हैं कि उनकी बहुत बड़ी संख्या को नापने का एक सरल तरीका है या एक सरलतम ढंग है जिसके माध्यम से हम उस पदार्थ में अणुओं, परमाणुओं या आयनों को नाप सकते हैं या उनकी संख्या को हम बता सकते हैं। तो मोल जो है वह पदार्थ की मात्रा की इकाई है। तो मोल को हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि मोल जो है वो पदार्थ की मात्रा की इकाई है। मोल एक निश्चित संख्या को प्रदर्शित करती है जिसे हमने देखा छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस की घात में तेईस। मोल का जो संबंध है वह पदार्थ के द्रव्यमान से है, उसके कणों की संख्या एवं गैस के आयतन से होती है। यानी मोल शब्द जो है वह किसी भी पदार्थ में उपस्थित कणों की संख्या, उसके आयतन और उसके द्रव्यमान तीनों से ही संबंधित होता है। तो अब हम इसको कैसे परिभाषित कर सकते हैं? तो किसी भी पदार्थ के एक मोल में कणों की संख्या, यदि हम कणों की बात करते हैं तो उसमें अणु, परमाणु या आयंस भी आते हैं। इसकी संख्या जो है वो सदैव निश्चित होती है और इसका जो मान है वो छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस होता है। इसे हम एवोगाड्रो संख्या से दर्शाते हैं। एवोगाड्रो संख्या जिसे हम एन नॉट या एन ज़ीरो से दर्शा सकते हैं। अब हम मोल का जो संबंध है वो आयतन, द्रव्यमान और कणों की संख्या से किस प्रकार से है, इसे समझने के लिए एक मोल व्हील पर चर्चा करेंगे। मोल व्हील में हमने देखा कि यहाँ पर मोल व्हील बना हुआ है जिसमें बीच में लिखा हुआ है मोल, इधर लिखा हुआ है मोल यानी कि यहाँ कणों की संख्या को बता रहा है यहाँ पर मोल, इस तरफ भी मोल लिखा है जो आयतन को समझा रहा है और नीचे भी मोल है जो कि मास के आधार पर है यानी कि द्रव्यमान के आधार पर है। तो जब हम एक मोल की बात करते हैं तो वह द्रव्यमान के आधार पर भी हो सकता है, एसटीपी पर उसके आयतन पर हो सकता है। एसटीपी यानी स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, मानक ताप और दाब, जैसा हमने देखा एक वायुमंडलीय दाब और शून्य डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर को हम एसटीपी कह रहे हैं। यहाँ पर जो आयतन होगा वो बाईस दशमलव चार लीटर ही होता है गैस का। तो जब हम एक मोल कह रहे हैं तो एक मोल अगर एसटीपी पर आयतन देख रहे हैं किसी भी गैस के लिए तो बाईस दशमलव चार लीटर ही होगा। यदि हम यहाँ पर एक मोल मास की बात करते हैं तो यहाँ पर हम उसके एटॉमिक मास से उसको रिलेट करेंगे। जैसा हमने सोडियम के लिए देखा कि सोडियम का एक मोल यानी सोडियम के परमाणु का जो परमाणविक द्रव्यमान है वो 23 ग्राम है, यानी एक मोल बराबर 23 ग्राम यहाँ पर सोडियम परमाणु की बात हम करते हैं। जब हम कणों की संख्या को लेते हैं तो एक मोल बराबर होगा छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस कणों की संख्या होगी। तो मोल शब्द जो है, मोल व्हील के माध्यम से हमने देखा कि यह तीन तरीके से व्यक्त किया जा सकता है, आयतन के आधार पर, द्रव्यमान के आधार पर और कणों की संख्या के आधार पर। जब हमें मोल से संबंधित कुछ संख्यात्मक प्रश्न बनाने होते हैं तो हम एक बहुत ही सरलतम सूत्र के माध्यम से इसे समझेंगे और एक ही सूत्र में हम प्रश्नों को कई तरीके से हल करना भी सीखेंगे। तो इस सूत्र को देखने के लिए हम एक छोटा सा एक रेखा चित्र देख लेते हैं कि किस तरीके से मोल को कणों की संख्या, द्रव्यमान और जो उसके आयतन है उसके आधार पर यदि उसके संख्यात्मक प्रश्न को बनाना है तो हम सरल ढंग से कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर मोल हमने लिखा, इसको हम संबंध करते हैं या इसको हम रिलेट कर सकते हैं कणों की संख्या, द्रव्यमान और आयतन से। तो जब हम कणों की संख्या से इसे रिलेट करते हैं तो यहाँ पर मोल, जो कणों की संख्या से इसको रिलेट करेंगे तो कणों की संख्या निकालने के लिए मोल के साथ हम छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात तेईस का गुणा कर देंगे तो कणों की संख्या निकल जाएगी। वहीं दूसरी ओर यदि हमें मोल निकालना है किसी संख्यात्मक प्रश्न में और कणों की संख्या दी हुई है तो हम मोल बराबर लिखेंगे कणों की संख्या बटा छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस। तो जब हम मोल निकालते हैं, कणों की संख्या दी हुई है तो मोल बराबर होगा कणों की संख्या और भाग देंगे हम छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस, जो मान है कि अवोगाड्रो संख्या का। इससे जब हम भाग देते हैं कणों की संख्या को अवोगाड्रो संख्या से तो हमें मोल प्राप्त होता है। दूसरी ओर हम देख रहे हैं द्रव्यमान के आधार पर यदि हमें प्रश्न हल करना है तो मोल बराबर होगा जो दिया गया द्रव्यमान है बटा मोलर मास, यानी कि जो उसका आणविक द्रव्यमान है। यदि हमें मोल निकालना है तो दिए गए द्रव्यमान में हम उसके निश्चित जो आणविक द्रव्यमान है उससे भाग दे देंगे तो ये मोल निकल जाएगा। यदि हमें मान लीजिए द्रव्यमान निकालना है तो मोल के साथ मोलर मास का गुणा कर देते हैं तो द्रव्यमान निकल आता है। तो जब हमने देखा कि जब यहाँ पर हमने देखा कि जब मोल में गुणा कर देते हैं मोलर मास का, जो मास है वो प्राप्त हो जाता है, द्रव्यमान प्राप्त हो जाता है, और जब हम द्रव्यमान में मोलर मास का भाग दे देते हैं तो हमें मोल प्राप्त हो जाता है। वहीं दूसरी ओर यदि हम मान लीजिए तत्व के लिए निकालते हैं तो तत्वों के लिए यदि हम द्रव्यमान के आधार पर प्रश्न को हल करेंगे तो तत्व के लिए क्या होगा, दिया गया द्रव्यमान बटा ग्राम परमाणु द्रव्यमान। वहीं जब हम किसी अणु या किसी यौगिक की बात करेंगे तो यौगिक में हम उसका आणविक द्रव्यमान निकालते हैं, अणुभार निकालते हैं। तो यहाँ पर जब द्रव्यमान आधारित प्रश्न यौगिक के लिए हल होगा तो दिया गया द्रव्यमान बटा ग्राम आणविक द्रव्यमान या ग्राम अणु द्रव्यमान होता है। तो द्रव्यमान आधारित प्रश्न को हमने देखा दो अलग-अलग सूत्र के द्वारा, एक तत्व के लिए और एक यौगिक के लिए। जब हम तत्व के लिए निकालते हैं तो जो उसका दिया गया द्रव्यमान है बटे में हम लिखेंगे ग्राम परमाणु द्रव्यमान, क्योंकि तत्व की जब बात हो रही है तो ग्राम परमाणु द्रव्यमान से भाग देंगे। और जब हम यौगिक या अणु की बात करते हैं तो दिया गया द्रव्यमान बटा उस यौगिक का जो अणुभार है या यौगिक का जो ग्राम अणुभार है उससे हम उस यौगिक के दिए गए द्रव्यमान को भाग लगाते हैं तो हमें मोल प्राप्त होता है। तो इस तरह से हमने द्रव्यमान आधारित प्रश्नों को हल करने के लिए एक सरलतम सूत्र सीखा। इसके बाद हम देखते हैं आयतन पर आधारित यदि प्रश्न हल करना है तो मान लीजिए यहाँ पर आयतन इस तरफ लिखा है और यहाँ पर लिखा है मोल, तो मोल और आयतन कैसे रिलेट होगा? तो यहाँ पर हम एसटीपी पर जो आयतन है 22.4 लीटर उसे हमने यहाँ लिखा। इसके बाद हम देखते हैं कि यदि दिए गए आयतन को हम 22.4 लीटर से भाग लगाते हैं तो हमें प्राप्त हो जाता है मोलों की संख्या, यानी जो यहाँ पर, अ, मोलों की संख्या है उसे निकालने के लिए हम दिए गए आयतन बटा जो 22.4 लीटर है वह करेंगे तो हमें मोलों की संख्या प्राप्त होगी। वहीं दूसरी ओर यदि हमें मोलों की संख्या गुणा 22.4 लीटर करना है तो हमें दिया गया आयतन भी प्राप्त हो सकता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मोलों की संख्या में 22.4 लीटर से गुणा करते हैं तो आयतन प्राप्त हो जाता है और दिए गए आयतन में यदि हम 22.4 लीटर से भाग दे देते हैं तो मोलों की संख्या भी प्राप्त हो जाती है। यहाँ पर हमने देखा कि अलग-अलग जो द्रव्यमान है, कणों की संख्या है और जो, अ, यहाँ पर आयतन है, इसका संबंध मोल से किस तरीके से है। अब यहाँ पर कुछ प्रश्न ऐसे भी हम सीखेंगे कि जब द्रव्यमान दिया होगा और कणों की संख्या निकाल सकते हैं, या कणों की संख्या दी हुई है हम आयतन कैसे निकाल सकते हैं, यानी तीनों चीज़ें एक साथ हम कैसे रिलेट करके पढ़ सकते हैं, कैसे हम उसके संख्यात्मक प्रश्नों को हल कर सकते हैं, उसके लिए एक सरल सा ये रेखा चित्र दिया गया है। कुछ प्रश्नों को हम अभ्यास भी करेंगे। अब यहाँ पर यदि हम मोल को, मोल की अवधारणा को और अच्छी तरीके से समझना चाहते हैं तो मोल को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, मोल परमाणु, अणु, या फिर हम कोई आयनिक यौगिक के लिए भी देख सकते हैं। जब हम परमाणु के लिए बात करते हैं तो ग्राम एटॉमिक मास जीएम लिखा है, यानी ग्राम परमाणु द्रव्यमान। जब हम, अ, मॉलिक्यूल या अणु की बात करते हैं तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास यानी ग्राम अणु द्रव्यमान। और जब हम आयनिक यौगिक की बात करते हैं तो ग्राम फार्मूला मास, क्योंकि जब हम आयनिक यौगिक के लिए निकालते हैं, अ, द्रव्यमान तो उसे फार्मूला मास के रूप में निकाला जाता है। अब ये तीनों ही जो है वो मोलर मास कहलाता है, यानी जब भी मोल निकालना है, मोल से संबंधित कोई द्रव्यमान से संबंधित प्रश्न हल करना है तो हमें परमाणु, अणु और जो आयनिक यौगिक है उनके टर्म्स को समझना पड़ेगा कि जब हम परमाणु की बात करते हैं तो ग्राम परमाणु द्रव्यमान लेंगे, जब हम अणु या यौगिक की बात करते हैं तो ग्राम अणु द्रव्यमान लेंगे, और जब हम आयनिक यौगिक की बात करते हैं तो ग्राम फॉर्मूला द्रव्यमान या ग्राम फार्मूला मास लेते हैं और इन तीनों को ही हम सम्मिलित रूप से मोलर मास कह सकते हैं, चाहे वो परमाणु के लिए हो, चाहे वो अणु के लिए हो, चाहे वो आयनिक यौगिक के लिए हो। हम तीनों को मिलाकर मोलर मास के रूप में इसे व्यक्त कर सकते हैं। अब हम एक रेखा चित्र में ये समझेंगे कि मोल, एवोगाड्रो संख्या और भार के बीच में क्या संबंध है। तो यहाँ कुछ उदाहरण दिया हुआ है। जैसे यदि कार्बन परमाणुओं का एक मोल बीच में लिखा है तो कार्बन परमाणुओं का एक मोल, इसे हम 12 ग्राम कार्बन परमाणु के रूप में लिख रहे हैं। 12 ग्राम कार्बन परमाणु यानी हम कार्बन के एक मोल परमाणु की बात करते हैं और उसमें कणों की संख्या होगी कार्बन के छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस परमाणु होंगे। यानी हम इसको तीनों को जोड़ सकते हैं कि यदि 12 ग्राम कार्बन परमाणु कहते हैं तो उसमें कार्बन के छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस परमाणु होते हैं। जब हम हाइड्रोजन परमाणुओं के एक मोल की बात करते हैं तो इसका अर्थ है कि हम एक ग्राम हाइड्रोजन परमाणु की बात कर रहे हैं और एक ग्राम हाइड्रोजन परमाणु में कितने परमाणु होंगे हाइड्रोजन के? छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस परमाणु होंगे। इसी तरह यदि हम किसी भी कण में परमाणु, अणु या आयन का एक मोल लेते हैं तो जितने भी उस पदार्थ के कण होंगे, चाहे वो अणु हो, परमाणु हो या फिर आयन्स हो, तो उसके कितने भार होंगे, उस टोटल जितने भी उसमें कोई भी तत्व हो, कोई भी परमाणु हो, कोई भी अणु हो, कोई भी आयन हो, उन सभी कणों का जो सापेक्षिक भार होगा, जिसे हम ग्राम, ग्राम के रूप में लिख सकते हैं, और उस पूरे वेट में, उस पूरे वेट में जो कणों की संख्या होगी वह निश्चित होगी छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस कण होंगे। ऐसे ही जब हम अणुओं के एक मोल की बात करते हैं, यानी हम अणुभार की बात करेंगे, तो अणुभार यानी अगर हम उस अणु के लिए लेते हैं तो उस अणु में कुल कितने अणु होंगे, तो उस अणु के जितना भी द्रव्यमान होगा, आणविक द्रव्यमान होगा, उसके एक मोल में, उस अणु के एक मोल में जो अवोगाड्रो संख्या है या जो मोलों की संख्या है, जो अणुओं की संख्या है, वह होगी छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस अणु। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो मोल है, अवोगाड्रो संख्या है और भार है, इनके बीच में किस तरीके का संबंध है। एक ही टर्म है मोल, जिसे हम कई तरह से व्यक्त कर पा रहे हैं। यानी जब हम ग्राम परमाणु द्रव्यमान के रूप में उसे ले रहे हैं, ग्राम परमाणु के रूप में ले रहे हैं, तो हम तत्व की बात करते हैं और उसमें एक निश्चित मात्रा में कणों की संख्या होती है। छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस परमाणु होते हैं। अणु की बात करेंगे तो उतने अणु होते हैं, जब हम आयंस की बात करेंगे तो इतने आयंस होते हैं। तो इस तरीके से अलग-अलग, अ, अणु, परमाणु, आयंस की असंख्य संख्या को गिनने का एक सरल तरीका जो है वो मोल होता है। अब हम पदार्थ के भार को मोल के रूप में व्यक्त करना हो तो किन सूत्रों का प्रयोग करेंगे इसे समझेंगे। तो जब भार के रूप में, अ, हमने देखा कि कैसे एक छोटे से रेखा चित्र के माध्यम से हमने इस सूत्र को पढ़ा, उसको हम थोड़ा सा और विस्तार से देखेंगे कि यदि भार दिया हुआ है और तत्व के लिए निकालना है तो मोलों की संख्या बराबर उस तत्व का दिया गया द्रव्यमान बटा ग्राम परमाणु द्रव्यमान होगा या ग्राम परमाणु भार होगा। दिए गए द्रव्यमान को स्मॉल एम से और ग्राम परमाणु भार को कैपिटल एम से दर्शाते हैं। यहाँ पर हम यौगिक अणुओं के लिए यदि लेंगे मोलों की संख्या, तो यहाँ मोलों की संख्या यौगिक अणु के लिए होगी दिया गया द्रव्यमान, इसे हम स्मॉल एम से दर्शा रहे हैं, बटा ग्राम अणु भार, तो ग्राम अणु भार इसे हम कैपिटल एम से दर्शाते हैं। तो दिया गया द्रव्यमान बटा ग्राम अणु द्रव्यमान होता है। यदि हम, अ, किसी भी पदार्थ के लिए, चाहे परमाणु हो चाहे अणु हो, उसके द्रव्यमान के आधार पर यदि मोल के प्रश्नों को हल करेंगे तो इन सूत्रों का प्रयोग करते हैं। अगला हम देखेंगे कि कणों की संख्या के आधार पर यदि मोल के प्रश्नों को हल करना है तो उसका सूत्र क्या होगा। किसी भी परमाणु, अणु या आयन की जो संख्या होती है वह मोल से कैसे संबंधित होती है, तो मोलों की संख्या बराबर दिए गए, चाहे कोई भी पदार्थ हो, उस दिए गए पदार्थ के कणों की संख्या, यानी उसको अब कैपिटल एन से दर्शा रहे हैं, बटा एवोगाड्रो संख्या यानी एन नॉट से इसे दर्शाया जाता है। तो यहाँ पर हमने इन सूत्रों में ये देखा कि जो निश्चित मान है वो सभी सू-, सूत्रों में नीचे की ओर लिखे हुए हैं। जैसे एवोगाड्रो संख्या है या मोलर मास है, मोलर मास का मान जो है वो भी निश्चित होता है, एवोगाड्रो संख्या का मान भी निश्चित होता है। एसटीपी पर जो आयतन है उसे भी हमने नीचे ही लिखा था, दिए गए आयतन को ऊपर लिखा, तो एसटीपी पर जो आयतन है वह भी निश्चित होता है। तो मोल ज्ञात करने के लिए एक छोटा सा यहाँ पर आप, अ, याद कर सकते हैं कि जितने भी अलग-अलग टर्म्स हैं, द्रव्यमान के लिए हो, कणों की संख्या के लिए हो या आयतन के लिए हो, हर एक सूत्र में जो निश्चित मान वाला पार्ट है वो नीचे की ओर लिखा हुआ है। बाईस दशमलव चार लीटर हो वो भी नीचे लिखा है, छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस यानी एवोगाड्रो संख्या इसे भी नीचे लिखा हुआ है। मोलर मास चाहे वो अणु के लिए हो, चाहे परमाणु के लिए हो, चाहे वो ग्राम फॉर्मूला मास हो, उसे भी नीचे ही लिखा गया है। अब हम कुछ संख्यात्मक प्रश्नों को हल करके देखेंगे। यहाँ पर कुछ यौगिक या कुछ परमाणु, कुछ अणु के लिए मोलों की संख्या को ज्ञात करना है। सबसे पहला जो प्रश्न है कि बयानबे ग्राम सोडियम में मोलों की संख्या क्या होगी। तो सबसे पहले हम मोलों की संख्या के सूत्र को लिखेंगे। चूँकि यहाँ पर सोडियम दिया है, यानी कि तत्व दिया है, यानी परमाणु की बात हो रही है, तो यहाँ पर जो सूत्र होगा वो परमाणु द्रव्यमान के रूप में लिखा जाएगा। तो दिया गया द्रव्यमान जो है वो बयानबे ग्राम है, 92 ग्राम है सोडियम का, और सोडियम का जो परमाणु द्रव्यमान होता है, परमाणु भार होता है, ग्राम परमाणु भार, या हम उसे मोलर मास के रूप में भी कह सकते हैं। तो ये जो सोडियम का मोलर मास होगा वह 23 ग्राम होता है। तो मोलों की संख्या बराबर दिया गया द्रव्यमान बटा मोलर मास सोडियम के लिए। तो ऊपर हम लिखेंगे 92 और नीचे लिखेंगे 23, चूँकि 23 सोडियम परमाणु के लिए मोलर मास होता है। तो जब हम इसे भाग देते हैं तो इसका मान 4 मोल प्राप्त हुआ। अगला जो प्रश्न है वो यौगिक के लिए है। यहाँ पे प्रश्न दिया हुआ है कि 36 ग्राम जल के लिए मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो जल एक यौगिक है, तो चूँकि यौगिक में हम मोलर मास के रूप में उसका ग्राम आणविक द्रव्यमान लेते हैं, तो यहाँ जो जल है उसके लिए आणविक द्रव्यमान होता है 18 ग्राम। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि दिया गया द्रव्यमान जो है वो 36 है, तो दिया गया द्रव्यमान बटा ग्राम आणविक द्रव्यमान, यानी हम इसे मोलर मास भी कह सकते हैं। तो ऊपर हम लिखेंगे दिया गया द्रव्यमान 36 बटा 18, चूँकि जल के लिए जो आणविक द्रव्यमान होता है वो 18 होता है, तो 36 बटा 18, तो मोलों की संख्या प्राप्त होती है हमें 2, तो यहाँ 2 मोल प्राप्त होगा। अब हम कुछ ऐसे प्रश्नों को देखेंगे जिसमें कणों की संख्या दी हुई है और उसमें हमें मोलों की संख्या ज्ञात करनी है। जैसे एक प्रश्न है कि अट्ठारह दशमलव शून्य छः छः गुणे दस के घात में तेईस ऑक्सीजन परमाणु में मोलों की संख्या क्या होगी। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कणों की संख्या का मान दिया हुआ है और इसके आधार पर हमें मोलों की संख्या ज्ञात करनी है। तो मोलों की संख्या बराबर होगा दिया, दिए गए कणों की संख्या बटा अवोगाड्रो संख्या। तो दिए गए कणों की संख्या है अट्ठारह दशमलव शून्य छः छः गुणे दस के घात में तेईस बटा छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस, जो कि अवोगाड्रो संख्या है। अब इसमें इसके द्वारा अवोगाड्रो संख्या के द्वारा दिए गए कणों की संख्या को भाग देते हैं तो तीन मोल प्राप्त होता है।
इसके बाद हम देखते हैं कि ऑक्सीजन अणु के छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात तेईस जो अणु संख्या है कणों की, उसमें मोलों की संख्या क्या होगी। तो दिए गए कणों की संख्या है यहाँ पर छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस। ऑक्सीजन के लिए निकाल रहे हैं, ऑक्सीजन अणु के लिए निकाल रहे हैं। और अवोगाड्रो संख्या का मान भी होता है छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस। तो ऊपर भी हम लिखेंगे छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस। ये जो संख्या है ये वास्तव में दिए गए ऑक्सीजन अणु के लिए कणों की संख्या है। बटा हम लिखेंगे एवोगाड्रो संख्या, यानी भाग देने पर जो मान प्राप्त होता है वह एक मोल प्राप्त हुआ। अगला हम देखते हैं कि कणों की संख्या को यदि ज्ञात करना है और 10 ग्राम नाइट्रोजन अणु का मान दिया हुआ है तो इसके द्वारा हमें ज्ञात करना है कणों की संख्या, यानी यहाँ द्रव्यमान दिया हुआ है और द्रव्यमान से निकालना है कणों की संख्या। तो पहले हम उस अणु के द्रव्यमान के द्वारा हम पहले मोलों की संख्या ज्ञात करेंगे और जब मोलों की संख्या प्राप्त हो जाएगी तो उसके आधार पर हम कणों की संख्या को ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम लिखते हैं कि कितना द्रव्यमान इसका दिया हुआ है। नाइट्रोजन का दिया गया द्रव्यमान है 10 ग्राम और नाइट्रोजन N2 के रूप में हम लिख रहे हैं नाइट्रोजन अणु को, तो N एक नाइट्रोजन परमाणु का जो परमाणु भार है वो 14 होता है। जब हम इसका अणु भार निकालते हैं तो 14 गुणा दो तो यानी 28 ग्राम होगा नाइट्रोजन अणु के लिए मोलर मास। तो यहाँ पर हम सबसे पहले मोलों की संख्या निकालेंगे। तो मोलों की संख्या बराबर दिया गया द्रव्यमान बटा आणविक द्रव्यमान। दिया गया द्रव्यमान है वो 10 ग्राम है बटा 28 होगा। अब चूंकि यहाँ मोलों की संख्या हमें प्राप्त हो गई, मोलों की संख्या प्राप्त होने के बाद हम क्या करेंगे कि इसके द्वारा हम कणों की संख्या ज्ञात करना चाहते हैं। तो कणों की संख्या बराबर है मोलों की संख्या गुणा एवोगाड्रो संख्या। मोलों की संख्या का मान हमें प्राप्त हुआ दस बटा अट्ठाईस गुणा हम करेंगे यहाँ पर एवोगाड्रो संख्या यानी कि छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस। तो जब हम इसे हल करते हैं ना दस बटा अट्ठाईस गुणा छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस, तो हल करने पर जो मान हमें प्राप्त होता है वह है दो दशमलव एक पाँच गुणा दस के घात में तेईस अणु। तो इस तरह से हमने देखा कि कैसे द्रव्यमान दिया हुआ है और द्रव्यमान के द्वारा हम पहले मोल निकालते हैं और मोल के द्वारा फिर हम कणों की संख्या तक पहुंचते हैं। इसके बाद एक और प्रश्न हम देखेंगे, दो मोल कार्बन परमाणु के लिए कणों की संख्या क्या होगी। अब यहाँ भी हम देख रहे हैं कि कणों की संख्या जो है वो निकालना है, लेकिन दो मोल कार्बन दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे? मोल दिया हुआ है, हमें पहुँचना है कणों की संख्या तक। एवोगाड्रो संख्या का जो मान है वो छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस है। और यहाँ हमें चूँकि एवोगाड्रो संख्या पता है और इसके आधार पर हमें कणों की संख्या निकालनी है, तो कणों की संख्या बराबर मोल गुणा एवोगाड्रो संख्या। तो मोल दिया हुआ है कार्बन का दो मोल, तो दो गुणा छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस करेंगे तो कार्बन के कणों की संख्या हमें प्राप्त होगी बारह दशमलव शून्य चार चार गुणे दस के घात में तेईस परमाणु। चूँकि कार्बन परमाणु के लिए निकाल रहे हैं कणों की संख्या, तो जो भी चाहे हम अणु के निकालें, चाहे हम परमाणु के लिए निकालें, चाहे हम आयन के लिए निकालें, तो जो अवोगाड्रो संख्या से गुणा करने के बाद जो मान आता है, जितने भी मोल उसके हैं, चाहे परमाणु, अणु, आयन, जिनके भी हम ले रहे हैं, वही संख्या हम लिखेंगे, चाहे हम परमाणु के लिए लिखें, अणु के लिए लिखें, चाहे आयंस के लिए लिखें। तो चूँकि यहाँ जो प्रश्न है वो कार्बन परमाणु के लिए है, तो जो संख्या निकली है कणों की वो हम परमाणु के रूप में लिखेंगे, यानी जो मान आया बारह दशमलव शून्य चार चार गुणे दस के घात में तेईस परमाणु के रूप में इसे लिखा जाएगा। अब हम आ, किसी भी अभिक्रिया में मोल शब्द को किस तरीके से प्रस्तुत किया जाता है उसे समझने का प्रयास करते हैं। तो हमने ये देखा कि जितने भी शुद्ध पदार्थ हैं उसके सापेक्षिक परमाणु, अणु या सूत्र भार को हम ग्राम के रूप में दर्शा सकते हैं, और जिसमें उसी पदार्थ के एक मोल में छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस जो कण है वो सम्मिलित रहते हैं। तो गैसों के लिए हम ये कह सकते हैं कि इसमें भार के स्थान पर हम आयतन को भी ले सकते हैं। जैसा कि हमने देखा कि शून्य डिग्री सेंटीग्रेड ताप और एक वायुमंडलीय दाब पर किसी भी गैस का जो आयतन है वह बाईस दशमलव चार लीटर होता है, या वह गैस जो है वो बाईस दशमलव चार लीटर आयतन ही घेरता है। यहाँ हम कुछ समीकरणों में अणु कैसे क्रिया करते हैं और कैसे उत्पाद बनाते हैं उसे समझते हैं। यहाँ पर हम रासायनिक समीकरण को समझने का प्रयास करते हैं। जैसे किसी भी रासायनिक समीकरण में यदि कार्बन डाइऑक्साइड का अणु भाग ले रहा है तो निश्चित रूप से कम से कम उसके एक मोल उस अभिक्रिया में भाग लेंगे ही। तो जब हम कार्बन डाइऑक्साइड अणु की बात कर रहे हैं, यानी हम कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल की बात करते हैं। अब यहाँ पर हम एक उदाहरण लेते हैं, जैसे जल का बनना। तो जल जो है वो बनता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से, तो two H two plus O two is equal to two H two O. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि हाइड्रोजन के दो अणु और ऑक्सीजन का एक अणु है, ये आपस में क्रिया करते हैं। तो कितने मोल बने यहाँ पर, कितने अणु बने जल के? जल के यहाँ पर दो अणु प्राप्त होते हैं।
यहाँ पर हम इसी समीकरण को दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, H2 plus half O two is equal to H two O. तो इसका अर्थ हुआ कि एक अणु जो है वो हाइड्रोजन का है और आधा अणु जो है वो ऑक्सीजन का है। इससे हमें एक अणु जल का प्राप्त होता है। तो इस प्रकार जब हम मोल के रूप में इसे व्यक्त करेंगे तो एक मोल हाइड्रोजन अणु और आधा मोल ऑक्सीजन अणु आपस में क्रिया करते हैं तो एक मोल जल का अणु बनता है। तो यहाँ पर मोल शब्द को हम इस तरीके से भी व्यक्त कर सकते हैं समीकरण को बताते समय कि एक मोल हाइड्रोजन अणु, जब हम H2 लिखते हैं मतलब हम एक मोल हाइड्रोजन अणु की बात कर रहे हैं, फिर हम आधा मोल ऑक्सीजन अणु की बात करते हैं। ये दोनों जब आपस में क्रिया करते हैं तो इनके क्रिया करने से जल बना यानी H2O बना और उसके सामने एक है यानी एक मोल जल का अणु बनता है। इसे हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि एक हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन अणु है, इसका जो सापेक्षिक अणुभार है, चूँकि हम H2 की बात कर रहे हैं तो हम 2 यूनिफाइड मास के रूप में इसे लिख रहे हैं। इसके बाद यदि हम एक मोल हाइड्रोजन अणु जिसका सापेक्षिक ग्राम अणुभार यदि लेते हैं तो वह 2 ग्राम होगा। यानी जब हम एक हाइड्रोजन अणु जिसका सापेक्षिक अणुभार ले रहे हैं वह 2 यूनिफाइड मास के रूप में लिखा जाएगा। यदि हम एक मोल लेते हैं यानी एक मोल शब्द यदि यूज़ करते हैं तो एक मोल हाइड्रोजन अणु ले रहे हैं तो उसका जो अणुभार होगा वह 2 ग्राम के रूप में व्यक्त किया जाएगा। अब हम एक और रासायनिक समीकरण के माध्यम से इसे समझेंगे। H2 plus C L two is equal to two H C L बना। तो यहाँ एक अणु हाइड्रोजन का, एक अणु क्लोरीन का, इनकी जब क्रिया होती है आपस में तो दो अणु बनते हैं हाइड्रोजन क्लोराइड की। तो यहाँ हम इस तरीके से इसे कह सकते हैं कि एक मोल हाइड्रोजन का, एक मोल हाइड्रोजन अणु, एक मोल क्लोरीन अणु से जब क्रिया करता है तो दो मोल हाइड्रोजन क्लोराइड के बनते हैं। तो दो मोल हाइड्रोजन क्लोराइड अणु के बनते हैं। तो यहाँ पर हम हर एक मोल शब्द के साथ हम अणु का भी प्रयोग कर रहे हैं कि एक मोल हाइड्रोजन अणु, एक मोल क्लोरीन अणु से क्रिया होती है तो बनता है दो मोल हाइड्रोजन क्लोराइड के अणु। तो यहाँ पर रासायनिक समीकरण को इस तरीके से हम व्यक्त कर सकते हैं। कुछ रासायनिक समीकरणों को हम लेंगे कि इसे हम कैसे मोल अवधारणा के रूप में लिखेंगे, कि मोल अवधारणा के रूप में इन्हें किस तरीके से व्यक्त कर सकते हैं, इसे हम समझेंगे कुछ अन्य उदाहरणों के द्वारा। एक उदाहरण हम लेते हैं, carbon plus half O two is equal to carbon monoxide बना। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि एक मोल या हम कह सकते हैं कि छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस कण कार्बन के हैं और यह आधा मोल या आधे अणु ऑक्सीजन से क्रिया करता है और इन दोनों की क्रिया से एक मोल कार्बन मोनोऑक्साइड का अणु बनता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कार्बन का एक मोल है, यानी कार्बन का एक मोल परमाणु और ऑक्सीजन का आधा मोल अणु, ये आपस में क्रिया करते हैं, एक मोल कार्बन मोनोऑक्साइड का अणु प्राप्त होता है। एक अन्य उदाहरण हम रासायनिक समीकरण के रूप में ही पढ़ेंगे कि कैसे इस रासायनिक समीकरण को मोल की अवधारणा से स्पष्ट किया जा सकता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं half A L two O three plus three H C L is equal to A L C L three plus one and half H two O. तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जो आधा मोल A L two O three यानी एल्यूमिनियम ट्राइऑक्साइड का अणु है, जो तीन मोल हाइड्रोजन क्लोराइड के अणु से क्रिया करता है, तो इन दोनों की क्रिया से एक मोल एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड अणु का बनता है और एक दशमलव पाँच मोल जो है एच टू ओ के अणु का बनता है। तो यहाँ हमने देखा कि जो रासायनिक समीकरण में जितने अणु भाग ले रहे हैं, यदि हम उसे मोल पद के रूप में व्यक्त करें तो उसे आ, किस तरीके से व्यक्त करेंगे। यदि वह परमाणु है तो एक मोल वह परमाणु के रूप में व्यक्त किया जाएगा, यदि वह अणु है तो एक मोल अणु के रूप में उसे व्यक्त किया जाएगा। इस पाठ में हमने बहुत सारे नए नए टर्म्स को सीखा, किस तरीके से पूरे पाठ में हमने देखा कि रासायनिक सूत्र को व्यक्त किया जा सकता है, कैसे हम अणुभार ज्ञात करते हैं परमाणु भार के आधार पर, कैसे हम आयन्स यानी ऋणायन और धनायन को अलग-अलग कर सकते हैं किसी भी आयनिक यौगिक में, उसके जो घटक हैं वो धनायन और ऋणायन होते हैं, उसको हमने समझा, हमने सीखा। और हमने ये देखा कि ऋणावेशित आयन कहाँ से प्राप्त होते हैं। ऋणावेशित आयन जो है वो अम्ल से प्राप्त होते हैं, इसे अम्लीय मूलक कहेंगे, और धनावेशित आयन जो है वो क्षारीय क्षार से प्राप्त होते हैं, उसे हम क्षारीय मूलक कहते हैं। और हमने ये देखा कि बहुपरमाणुक आयन क्या होते हैं, तो परमाणुओं के ऐसे समूह जिन पर कुल आवेश विद्यमान होता है, इसे हम बहुपरमाणुक आयन कहते हैं। आयनिक यौगिकों में जो संयोजकता होती है उसे हम कैसे रासायनिक सूत्र में प्रयोग करते हैं और कैसे हम उसे ज्ञात कर सकते हैं, इसे हमने सीखा। आयनिक यौगिकों के सूत्र में उपस्थित जितने भी आयन्स होते हैं तो सभी आयनों के भार को सूत्र इकाई द्रव्यमान के रूप में कैसे व्यक्त कर सकते हैं, इसे हमने सीखा। और किसी भी पदार्थ में जो मोलों की संख्या होती है, किसी पदार्थ के मोल में जो कणों की संख्या होती है, उसे हम अवोगाड्रो संख्या कहते हैं। इसका मान निश्चित होता है और इसे एन जीरो से व्यक्त करते हैं और इसका मान छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस होता है। इस तरीके से हमने इस पाठ में इन सारे बिंदुओं को विस्तार से समझा। साथ ही हमने मोल संबंधित जो संख्यात्मक प्रश्न हैं उसे सरल ढंग से कैसे लिख सकते हैं, कैसे उन्हें हम हल कर सकते हैं, इसे भी हमने सीखा। एक बहुत ही रोचक तथ्य इस मोल शब्द से जुड़ा हुआ है। मोल दिवस मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मोल दिवस के रूप में 23 अक्टूबर को। तो यहाँ हमने देखा कि एक मोल यानी जब हम अवोगाड्रो संख्या की बात करते हैं तो छः दशमलव शून्य दो दो गुणे दस के घात में तेईस है। तो तेईस अक्टूबर, दस के घात में तेईस यानी तेईस अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय मोल दिवस मनाया जाता है। और इसमें जो दिन की शुरुआत है वह छः दशमलव शून्य दो बजे से और समाप्ति जो काल है शाम के छः दशमलव शून्य दो बजे तक होता है। तो इस समय के पूरे प्रारूप को और जो इसका जो इसके मंथ के आधार पर यानी 23 अक्टूबर, इन सबको मिलाकर ही एक अवोगाड्रो संख्या को प्रतीकात्मक ढंग से एक दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिसे हम अंतर्राष्ट्रीय मोल दिवस कहते हैं। तो इस पाठ में हमने बहुत सारे अलग-अलग टर्म्स को भी सीखा। तो चलिए अब हम अलग-अलग जो मुख्य पद हैं उसे जानेंगे कि कौन-कौन से मुख्य पदों को हमने इस पाठ में सीखा। जैसे अगर हम किसी सरलतम सूत्र की बात करते हैं तो हम मूलानुपाती सूत्र उसे कहते हैं, यानी किसी भी यौगिक का जो सबसे सरलतम सूत्र होता है जिसे हम मूलानुपाती सूत्र कहते हैं, एम्पिरिकल फार्मूला कहते हैं। इकाई द्रव्यमान यानी यूनिट फार्मूला मास, इसके साथ ही हमने अणुभार यानी कि मॉलिक्यूलर वेट को जाना। आड़ा तिरछा पद्धति जिसे हम क्रिस क्रॉस मेथड भी कहते हैं, इसे हमने सीखा। मोल शब्द को जाना, एवोगाड्रो संख्या या एवोगाड्रो नंबर को सीखा। तो इस तरीके से इस पाठ में बहुत सारे छोटे-छोटे कीवर्ड्स हैं जिसे हमें जानना बहुत ही आवश्यक है और हमने इसे बहुत अच्छे तरीके से समझा।